नमस्ते दोस्तों, मैं गायत्री, Gayatri Ka Desi Kitchen में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज हम ऐसी लाजवाब रेसिपी बनाने जा रहे हैं और आपको बना के दिखाएंगे जो बहुत ही खाने में स्वादिष्ट रहती है। तो आप हमारे वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा और देखिएगा कि ये रेसिपी हम कैसे बना, बना रहे हैं। तो दोस्तों, आप हमारे वीडियो में कंटिन्यू बने रहिए। तो ये हमने आटा लिया है, गेहूं का आटा, और ये महीन आटा है, मोटा नहीं है। और यदि आपके पास मोटा आटा हो तो उसको छन्नी से छान लीजिए। और इसमें हमने थोड़ा सा डाला है रिफाइंड तेल, करीब दो स्पून बड़ी स्पून में। और अब आटे में मिक्स करेंगे हम तेल को अच्छे से। इससे हमारा आटा बहुत सॉफ्ट रहता है। और ये नमक है तो हम नमक थोड़ा सा डालेंगे, बहुत ज़्यादा नमक नहीं डालेंगे। और अच्छे से आटे में तेल और नमक को मिक्स करेंगे। और अब हम इसमें डालेंगे थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के और इसको हम सॉफ्ट डो तैयार करेंगे। हमें रोटी से सॉफ्ट डो तैयार करना है, जैसे हम रोटियों के लिए आटा सानते हैं उससे भी थोड़ा से सॉफ्ट चाहिए, तो हमने सान लिया है देखिए। और ऊपर से हम थोड़ा सा तेल लगा देंगे इस तरह। हमने तेल लगा दिया, रिफाइंड तेल लगाया हुआ है हमने। और अब इसको हम थोड़ी सी देर तक, करीब दस से बारह मिनट तक इसको ढक के और रेस्ट के लिए रख देंगे। ये अच्छे से सेट हो जाएगा जब तक। और ये है पनीर। तो आज हम बनाएंगे आपके लिए, लेकर आए हैं paneer ka paratha. तो अब हम ये पनीर मेरा घर का ही है, मैंने घर में ही इसे बनाया है। तो हम पनीर को कद्दूकस कर लेंगे। मैंने छोटी वाली कद्दूकस लिया है, आपके पास बड़ा वाला हो तो उस वो भी चलेगा। तो हम इसमें इस तरह कद्दूकस कर लेंगे। और ये मेरा फ्रेश पनीर है, सुबह ही बनाया है। उसके बाद हम ये रेसिपी बनाने जा रहे हैं। तो हम अच्छे से इसको इस तरह कद्दूकस कर लिया है। इसी तरह सब पनीर, सारी पनीर को हम कद्दूकस कर लेंगे कि इसमें गुठलियाँ ना रह जाएं। हमें भी गुठलियाँ नहीं बिल्कुल रखनी है, इसलिए हम कद्दूकस कर रहे हैं। तो देखिए हाथों से टूट भी रहा है साइड साइड पर, कोई बात नहीं, हम बाद में हाथों से ही मसल देंगे। तो देखिए हमने कद्दूकस कर लिया है सारे पनीर को।
और ये है हरी धनिया और थोड़ा सा पुदीना, तो मैंने काट लिया था हरी धनिया और पुदीना को, तो उसे मिक्स कर देंगे पनीर में। और ये है धनिया पाउडर, तो हम एक छोटी स्पून धनिया पाउडर डाल देंगे। ये गरम मसाला है, तो हम एक छोटी स्पून गरम मसाला डालेंगे। आप इस पराठे को टिफ़िन में भी बच्चों को दे सकते हैं, बहुत शौक से खाते हैं। ये हमने एक छोटी स्पून डाला है आमचूर पाउडर, इससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है। और ये थोड़ा सा हमने डाली है लाल मिर्च पाउडर, बहुत ज़्यादा नहीं डाला है पाउडर, हम हरी मिर्च यूज करेंगे अभी। और ये है जीरा पाउडर, तो हम एक छोटी स्पून करीब जीरा पाउडर डाल दिया है। और ये है काली मिर्च पाउडर, तो इसे भी डाल देंगे हम। आधी स्पून हमने काली मिर्च पाउडर डाला है, आधा स्पून से थोड़ा सा कम। और स्वाद के अनुसार इसमें हम नमक डाल देंगे। और ये अदरक का टुकड़ा है, हमने इसको छील लिया था, तो इसे भी कद्दूकस कर देंगे। इस तरह हम छोटी वाली उसी से जिससे हमने पनीर कद्दूकस किया था, तो हमने अदरक को भी कद्दूकस कर लिया है। अब हम मसालों को पनीर के साथ अच्छे से मिक्स करेंगे। ये पराठे बहुत ही खाने में अच्छे लगते हैं। आप रायते के साथ, हरी चटनी के साथ, सॉस के साथ, टमाटर की चटनी के साथ खाइए, बहुत ही अच्छे लगते हैं खाने में। तो हमने देखिए अच्छे से मिक्स कर लिया है मसालों को पनीर में। और अब हम इसमें डालेंगे एक हरी मिर्च, हम पहले नहीं डाला, हमें भूल गई थी, इसलिए अब मैं डाल दे रही हूँ और मिक्स कर दूँगी। तो हमने एक हरी मिर्च डाली है, बहुत ज़्यादा नहीं डालते। और ये अब देखिए मेरा आटा अच्छे से सेट हो गया है, ये देखिए। तो हम थोड़ी सी हाथों से मसल लेंगे इसको इस तरह, और एकदम से सॉफ्ट आटा मेरा तैयार हुआ है। बहुत अच्छा आटा मेरा सना हुआ है। तो अब हम इसकी लोइयाँ काटेंगे। इस तरह पहले हम थोड़ा सा हाथों से मसलते हुए इसको लंबा करेंगे और इसकी अब हम लोइयाँ काटेंगे। तो हमने सूखा आटा थोड़ी सी हाथों में लगा लिया है, चिपक रहा है इसलिए। तो एक साइज़ की हमने लोइयाँ काटी हुई है और अब इसको हम गोल गोल ऐसे करेंगे। तो देखिए मैंने कर लिया है गोल गोल। अब इसमें सूखा आटा लगा के और इस तरह थोड़ा सा हम बड़ा करेंगे हाथों से। हमें थोड़ा सा बड़ा साइज करना है कटोरी की तरह। तो देखिए हम इस तरह कर रहे हैं बड़ा। आपको यदि नहीं इस तरह आ रहा है तो थोड़ा सा बेलन से बड़ा कर दीजिए, फिर उसका कटोरी जैसे मोड़ लीजिए और फिर उसमें स्टफिंग भरिए।
और ये अब हम पनीर लिया है तो इस तरह गोल गोल करके और इसमें डाल देंगे रोटी में और चारों तरफ से इस तरह मोड़ लेंगे और मोड़ के अच्छे से इसको हम बंद कर देंगे। तो देखिए हमने इस तरह बंद कर दिया है। और अब हम इसमें थोड़ा सा सूखा आटा और लगाएंगे। और अब हम हाथों के सहायता से ही इसको थोड़ा सा पहले बड़ा करेंगे, उसके बाद हम बेलन से बेलेंगे, क्योंकि ये पनीर है तो हल्का मॉइस्चर तो रहता ही है, इसलिए ये पनीर हमारा फट सकता है, हमारी paratha फट जाएगा, इसलिए हम पहले बड़ा कर दिया है। फिर देखिए हम हल्के हाथों से बिल्कुल बेल रहे हैं, पराठे बिल्कुल भी नहीं फट रहे हैं, पनीर भी नहीं निकल रहा है। तो देखिए हमने कितने अच्छे से बना लिया है। और अब हमने इसमें रख दिया था तवा गरम करने के लिए, तो हमारा तवा गरम हो गया है, गैस में रख दिया था। और ऊपर से थोड़ा सा पहले लगा देंगी रिफाइंड तेल, इससे क्या हमारे पराठे चिपकेंगे नहीं तवे में, सॉफ्ट रहता है आटा, इसलिए चिपक सकता है। तो अब हमने पराठे को डाल दिया है तवे में और इसको मीडियम फ्लेम में पकाएंगे पराठे को अच्छे से। जब तक नीचे पक नहीं जाए तब तक हम हल्के हाथों से अब निकालेंगे। जब तक अच्छे से नीचे पक ना जाए तब तक हमें पकाना है। तो अभी थोड़ा सा और पकन, पकने देते हैं। तो देखिए हमने पलट दिया है, हल्का हल्का पक गया है। और अब हम थोड़ा थोड़ा से तेल डाल के और इसके चारों तरफ फैलाएंगे, पराठे के चारों तरफ। रिफाइंड तेल हम यूज कर रहे हैं, आप चाहें तो देसी घी भी यूज कर सकते हैं। हम देखिए फैला दिया है चारों साइड। और अब हम हल्के हल्के उठा के इस तरह पलट दिया है। तो देखिए दूसरी साइड भी पक गया है थोड़ा थोड़ा, तो इधर भी तेल लगा देंगे। और देखिए हमारे paratha, हमारा paratha फूल भी रहा है, ये देखिए कितने अच्छे से फूल रहा है। तो देखिए हमने पका लिया है paratha को और कितना अच्छा कलर आया है, बहुत अच्छा मेरा paratha बना हुआ है। तो हम इसी तरह सारे पराठे बना लेंगे। और अब हमारा paratha पक गया दोनों साइड, तो हम इसको निकाल लिया है। और दूसरी भी हम दूसरा भी paratha डाल दिया है तवे में, इसको भी पकाएंगे अब। तो एक अब paratha हम और सेक के दिखा रहे हैं आपको। और हम हाथों से पलट रहे हैं क्योंकि मीडियम फ्लेम है तो गरम भी नहीं है ज़्यादा। तो हमने हाथों से पलट लिया, आप चाहें तो और चम्मच से पलट सकते हैं। और इसमें फिर हमने तेल डाल लगा दिया है, रिफाइंड तेल। अब इस साइड भी लगा देंगे।
इसी तरह हम चारों तरफ लगाते हुए और paratha को उलट पलट के अच्छे से पकाएंगे। तो इसमें भी हमने लगा दिया है तेल। अब इसको भी हम पलट देंगे। तो मेरा ये भी paratha पक चुका है, देखिए फूल भी रहा है और मेरा paratha बहुत अच्छे बन के paratha बने हैं, बहुत अच्छे ही लग रहे हैं, खाने में भी बहुत टेस्टी हैं। तो अब हम इसको भी निकाल लेंगे। तो देखिए हमने निकाल लिया है इसे भी। तो हमारे पनीर के पराठे बन के तैयार हैं। दोस्तों आज का वीडियो हमारा आपको कैसा लगा है और हमने बनाया है आज पनीर के paratha, तो इसको आप, अ, रायते के साथ, चटनी के साथ सर्व कर सकते हैं। देखिए मैंने फाड़ के भी दिखाया है, बहुत अच्छे से मेरा पनीर का paratha पका हुआ है, बहुत अच्छे से बना भी है। तो दोस्तों हमने बनाया आज पनीर के पराठे। तो यदि मेरा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब शेयर करें।